आजकल BJP का साथ छोड़ने वाले एक राग अलाप रहे हैं कि यूपी में BJP बैकवर्ड सपोर्ट खो रही है। थोड़ा पीछे चलते हैं और उनके इस दावे की सच्चाई को खंगालते हैं। नाना पटोले ने गुजरात चुनाव के बीच में ये कहते हुए इस्तीफा दे दिया था कि BJP ओबीसी मुद्दों पर गंभीर नहीं है। खैर, उन्होंने आने वाला उपचुनाव भी नहीं लड़ा और BJP ने 2019 में उनकी सीट फिर जीत ली। अब उदित राज का उदाहरण लेते हैं। 2019 में उन्हें शायद अंदाजा था कि उनका टिकट कटने वाला है, तो उन्होंने BJP को दलित विरोधी करार देते हुए पार्टी छोड़ दी, जबकि BJP ने उनको पूरा सम्मान दिया था, फिर भी उन्होंने कांग्रेस के साथ हाथ मिला लिया। हुआ क्या, दिल्ली नॉर्थ वेस्ट की रिजर्व सीट पर BJP ही जीती। सावित्रीबाई फुले ने BJP छोड़कर कांग्रेस का दामन थाम लिया। 2014 में उन्हें 46 परसेंट वोट शेयर के साथ सीटें हासिल की थी और 2019 में उनको मात्र तीन दशमलव चार आठ परसेंट वोट शेयर मिला। मतलब सावित्रीबाई फुले के बिना भी सीट BJP के खाते में ही आई। राजकुमार सैनी ने भी हरियाणा में यही कोशिश की। ये कहा उन्होंने कि BJP सैनी समुदाय के खिलाफ है। BJP ने 10 में से 10 सीटों पर जीत हासिल की और हरियाणा में फिर से BJP की सरकार बनी। अंशुल वर्मा का मामला तो और भी दिलचस्प है। 2014 से 19 तक वो हरदोई रिजर्व सीट के रिप्रेजेंटेटिव रहे। टिकट न मिलने पर उन्होंने BJP पर पिछड़ा विरोधी मानसिकता यानी कि anti backward माइंडसेट का आरोप लगाते हुए एक चौकीदार को अपना इस्तीफा सौंप दिया था। 2019 में क्या हुआ? 2014 में जब अंशुल कैंडिडेट थे तब BJP ने 37 परसेंट वोट शेयर के साथ जीत हासिल की थी और 2019 में उनके बिना ही 53 परसेंट वोट शेयर के साथ हरदोई सीट पर BJP को प्रचंड जीत मिली। तो इससे साफ समझ में आता है कि एससी, एसटी और ओबीसी समुदाय पीएम Modi के विकास के एजेंडे के साथ है। वे जानते हैं कि ओबीसी आयोग के गठन के दौरान उनके साथ कौन खड़ा था, कौन मंडल आयोग का विरोध कर रहा था, और वो ये भी जानते हैं कि किसने निहत्थे और निर्दोष कार सेवकों पर गोलियां चलवाई थी। तो ऐसा राग अलापने वाले जो मन में हो वो कहते रहे, पर ये पब्लिक है बाबू, ये सब जानती है।